मंगनूर नाम के एक गाउं में पर्दिसी नाम का एक गरी बाद में हुआ करता था उसकी पत्नी का नाम गंगा था वो बहुत बड़ी जगडालू औरत थी पहले पत्नी के मरने के बाद उसने गंगा से शादी की पहली पत्नी की बेटी का नाम गुडिया और गंगा के बेटे का नाम बंटी था गंगा गुडिया की देखबाल करे बिना बंटी को बहुत लाड़ प्यार से देखती थी इस वज़े से बंटी बहुत जिद्धी बन गया था पर्देसी अपने घर के सामने ही मिट्टी के मटके और बरतन तयार करके उन्हें एक ठेली पे रखकर पूरा गाउँ घूमकर बेशता था यू पुकारते हुए बेशता था आए दिन बंटी के लिए कोई ना कोई खिलोना खरीत कर लाता था कभी खिलोना नहीं ला पाता तु बंटी नीचे गिरके मनमानी करता था कंगा पैसे बस नहीं हो रहे हैं कहकर परदेसी को ताने मारती थी ची तुम कैसे मर्द हो ये भी कोई कमाई है क्या तुम बहुत पैसे कमा रहे हो के कर खरवाले मेरी शादी करके मेरा गला काटे कम से कम एक दिन तो भी जादा पैसे कमा कर लाए क्या कहकर बोलती थी परदेसी ये क्या गंगा तुम मेरी स्थिती जानती हो ना आजकल लोग मिटी के बरतन नहीं खरीद रहे हैं और उपर से आए दिन कमय पैसों से बंटी के लिए कोई ना कोई खिलोना खरीदना पड़ रहा है इसलिए पैसे बस नहीं हो रहे हैं कहा गंगा तब मतलब क्या तुम हर दम उसके उपर रोते रहोगे इतना चोटा खिलोना करित कर दिये तो आपकी कमाई पूरी खतम हो जाएगी क्या छी अगर ऐसे ही चला तो मैं आपने बेटे को लेकर कहीं दूर जाओंगी चलो बेटा चलते हैं बोली गुरिया तब मा रुको मा हमें चोड़ कर मत जो बेचारे पिताजी हमारे लिए बहुत महनत कर रहे हैं वेसे जब भी पैसे होते हैं पिताजी इसके लिए कुछ न कुछ खिलोने ला रहे है ना मुझे नहीं दिलाए तो भी उसे दिला रहे है ना समझा करो मा बोली बस गंगा गुडिया को एक खींच के मारी और बाते करना सीख गई हो लगता है ये सब टीवी सीरियल्स का असर है देखो पहले ही के दे रही हूँ परसों इसका जनम दिन है इसे बहुत सारे खिलों ने खरीद कर देना होगा नहीं तो आच्छा नहीं रहेगा कहकर ओडर दी बंटी तब कहा एक दिन गुडिया पिता को उदास बैटे देख पिता जी आप उसे उतने खिलों ने कैसे खरीदना है केकर सोच रहे हो ना उसके लिए मेरे पास एक उपाय है मेरे कही जैसे किये तो आपको एक रुपे का भी खर्च नहीं होगा अब सारे खिलों ने मिटी से ही बनाईए बाद में मैं उन्हें रंग दालोंगी उससे उन्हें दुकान में खरीदे केकर जूट बोलिए परदेशी तब वाह मेरी बेटी कितनी समझदार है कहकर बेटी को खुशी से चूमा ऐसे वो मिटी के खिलोने बनाने लगा तो गुडिया उन्हें रंग दालकर एकदम असली खिलोनों के जैसे बनाई बर्डे के दिन परदेशी के दिये खिलोनों को देखकर बन्टी बहुत खुशुआ उन्हें खेलते हुए जूमने लगा अगले दिन बन्टी मा पिताजी आज हमारे स्कूल में खिलोनों की प्रित्योगिता है केकर कहा तना जल्दी तेयार हुए वहाँ पर सब तरह तरह के खिलोनों के साथ प्रित्योगिता में भाग लेंगे मैं भी मेरे खिलोनों के साथ भाग लूँगा गुरियां चलो चलते हैं कहा ऐसे सब स्कूल को गए स्कूल में सारे बच्चे अपने खिलोनों को वहाँ पर रखे बंटी भी अपने खिलोनों को रखा हेड मास्टर तब मेरे प्यारे विध्यार दियो आज हमारे प्रतियोगी ताके मुख्य अतिती है मशूर खिलोनों के कमपनी के मालिक ओ ब्राई जी विजेता को उनी के हाथों बौवमान मिलेगा कहा इतने में तेज बारिश गिरने लगी बंटी के खिलोनों से रंग निकल कर वो मिल्टी के खिलोनों के जैसे बदल गए ये देखकर परदेशी और गुडिया दंग हो गए गंगा और बंटी को परदेशी ने उन्हें थगा है कहकर बहुत गुसा आया उन्हें देखकर ओबराई और बाकी के स्कूल वाले आशिर में पड़ गए इतने में उस बारिश में भीगने के वज़े से सारे खिलोने पिगल गए उससे गंगा आग बबुली होकर गाली देने के लिए उठी छी तुम कैसे इंसान हो जी? चोटा बच्चा जनम दिन के लिए खिलोना पूचा तो मिटी के खिलोने देकर धोखा दोगे अब मैं और मेरा बेटा एक मिनिट भी यहां नहीं रहेंगे अब और आपमाद नहीं सहेंगे बंडी बेटा चलो चलते है कहकर जाने लगी तो परदेसी आप सबको मेरा प्रणाम इस प्रतियोगिता में हुई इस गलती के लिए मैं आप लोगों से माफी मांगता हूँ मेरे बेटे के जनम दिन को असली खिलोने खरीद नहीं पाया तो मैंने मिटी के खिलोने बनाया मेरी बेटी ने उन पे रंग डाला ऐसे होगा कहकर मैंने नहीं सोचा हमें माफ कीजिये कहकर सबके आगे हाथ जोड़ा ओबराय तब श्रीमान इतनी बड़ी कला अपने बास रखकर आप माफी क्यूं मांग रहे हो आपने कुछ गलत नहीं किया आपके खिलोने बहुत अच्चे है मैं बहुत दिनों से परिया बरन को हानी पहुंचाने वाले प्लास्टिक खिलोनों की तैयारी कम करने के लिए सोच रहा था अब आपको देखने के बाद अपसे मिट्टी के खिलोने तयार करने की सोच रहा हूँ आप मेरे साथ रहे तो कमपनी के मुनाफे में आपको 50% हिसा दूँगा प्लीज मना मत कीजिए कहा ये सुनकर गंगा को अपनी गलती का एहसास हुआ और वो पती से माफी मांगी एक अच्छा आफर देने के लिए परदेशी ओबराय को नमस्कार किया